तो hello student, welcome back to my channel Samrat academy. तो दोस्तों मेरा नाम आकाश और मेरे प्यारे विद्यार्थियों, इस video में हम डिस्कस करने वाले हैं class 10th English के very very most important question जो कि 2022 board exam में पूछा जाएगा। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, सबसे पहले हम बात करेंगे प्रोज के बारे में, प्रोज के पैसेज के बारे में डिस्कस करेंगे। फिर इसके बाद हम आप लोगों को दिखा दे प्रश्न नंबर पहला है। इसके बाद हम ट्रांसलेशन के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। इसके बाद हम ट्रू एंड फॉल्स के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। इसके बाद आप लोगों का देख सकते हैं पोएट्री के पैसेज के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। इसके बाद हम मैच the column के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। बहुत सारा प्रश्न लेकर आया हूँ इस video में मेरे प्यारे विद्यार्थियों। वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा, बहुत ही ज़्यादा अच्छा मार्क्स आप लोगों का तैयार हो जाएगा इस वीडियो से, ठीक है। तो मेरे प्यारे विद्यार्थी, वीडियो को शेयर नहीं किए तो शेयर कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे प्रोज के पैसेज देखेंगे। देखिए पैसेज वन, पैसेज जो मैं बताने वाला हूँ वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है पैसेज, इसको किसी कीमत पे आपको तैयार कर लेना है। पैसेज जब भी एग्जाम में आ जाए मेरे प्यारे विद्यार्थियों, सबसे पहले पढ़ते हैं पैसेज, तो डेफिनेटली आएगा। पहला प्रश्न ही पैसेज होता है, वो भी प्रोज का। तो देखिए यह प्र-, यह प्रोज बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको याद करके जाना आपको कि most of the girls belong to poor families do not go to school in rural areas. When asked, their parents would say that they want their daughter to be educated. They stay at home because their parents believe that the kinds of education on offer is not appropriate for their daughters, or because they feel the risks are too great. Those risks are real. Girls are sexually harassed sometimes. देखिए यहाँ पर लिखा है, ऊपर कर देता हूँ, harassed sometimes by their fellow student or teachers or by strangers as they walk down to school. These pressures are central to low enrollment and retention of girls. Poverty also plays its part. If their clothes are torn, girls from poor girls from poor family will stay at home. In such cases, they are forced by the demands of modesty and propriety. ठीक है, तो देख पा रहे हैं थोड़ा बड़ा सा पैसेज है लेकिन वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो एक बार दिखा देता हूँ आराम से, ताकि आप इसको रोक कर पोस्ट करके आप इसको अच्छे तरीके से नोट कर लीजिए, या तो वीडियो को डाउनलोड करके आराम से नोट कर लीजिए। देखिए अच्छे से मैं दिखा देता हूँ।
एक बार अच्छे से दिखा देता हूँ, इसको आप नोट कर लीजिए, क्योंकि यह जो very very most important passage है, इसको किसी के वक्त आप लोगों को तैयार करके जाना है, ठीक है। तो ये तो पैसेज है मेरे प्यारे विद्यार्थियों, अब इसी के नीचे अब क्वेश्चन दिया रहेगा, ठीक है। अब क्वेश्चन को देखेंगे और क्वेश्चन का आसन इसी पैसेज में से देना होता है। और क्वेश्चन नंबर पहला है, जैसे कि देख पा रहे हैं यहाँ पे, यहाँ पे कह रहा है कि what role does poverty plan in the education of girls, what role does poverty plan in the education of girls. तो इसका आंसर क्या होगा मेरे प्यारे विद्यार्थियों कि girls from poor families are forced to stay at home as they do not have proper clothes to move out. ठीक है, इसका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा, बस इतना आपको लिखना है answer. I hope question number first का आंसर आप लोगों ने क्लियर कर रखा होगा, ठीक है, कोई डाउट नहीं है। Girls from poor families are forced to stay at home as they do not have proper clothes to move out. चलिए क्वेश्चन नंबर दूसरे की तरफ बढ़ेंगे। देखिए क्वेश्चन नंबर दूसरा वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसी पैसेज में का क्वेश्चन है कि give two reasons why the parents do not send their daughter to school thought they want them to be educated. ठीक है, तो देखिए इसका आंसर क्या होगा मेरे प्यारे विद्यार्थियों के, first they believe that the kinds of education given is not suitable for their daughters. Second, they feel it is risky to send their daughter to school. ठीक है, ये क्वेश्चन नंबर दूसरे के लिए राइट आंसर हो जाएगा, यहाँ से लेके यहाँ तक आप लोगों को लिखना है। चलिए मेरे प्यारे विद्यार्थियों क्वेश्चन नंबर तीसरे की तरफ बढ़ चलते हैं। ठीक है, देखिए क्वेश्चन नंबर तीसरा क्या है। क्वेश्चन नंबर तीसरा, name the persons who cause harassment to the school going girls. ठीक है, name the person who cause harassment to the school going girls. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा कि fellow student, teachers and strangers cause harassment to the school going girls. देखिए बहुत ही छोटा आंसर है ये तीसरे का, तो I hope आप उसको क्लियर करके याद कर लेंगे। ठीक है, चलिए question number four, question number five तो बहुत ही ज़्यादा इजी है। Which words in passage means keep in place, तो क्या हो जाएगा, रिटेंशन हो जाएगा। क्या, रिटेंशन हो जाएगा। Which word in the passage means keep in, keep in place, retention. और फाइव देखिए, what is the opposite of the word poor. Poor का अपोजिट क्या होगा, तो पुअर का अपोजिट रिच होगा, बात खत्म। तो यहाँ पांच प्रश्न पूछा था इस पैसेज का, I hope आपको क्लियर हो गया होगा, पांचों का आंसर हमने बता दिया आप लोगों को। ठीक है, तो I hope आपको क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पैसेज का अच्छे तरीके से क्लियर हो गया होगा, कोई भी डाउट आप लोगों को नहीं होगा इसमें। अब हम डिस्कस करने वाले हैं ट्रांसलेशन के बारे में। ठीक है, ये जो ट्रांसलेशन देख पा रहे हैं वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, चार नंबर के लिए प्रश्न आता है कि translate in the following passage into English. ठीक है, अब इस ट्रांसलेशन को इंग्लिश में हम लोगों को बनाना है।
चलिए पढ़ लेते हैं, पहले देखिए क्या बोला है। और यह जो आपका पैसेज 2020 में पूछा गया था, ठीक है, कि एक ईमानदार व्यक्ति सदैव न्याय और सच्चाई के पथ का अनुसरण करता है, वह कभी किसी को धोखा नहीं देता। ईमानदारी सच्चे सुख व शांति का स्रोत है, उसके लिए ईमानदारी ही सबसे उत्तम नीति है। ठीक है, तो चलिए मेरे प्यारे विद्यार्थी देखिए कैसे बनेगा। कह रहा है कि एक ईमानदार व्यक्ति, तो एक ईमानदार व्यक्ति क्या होगा? A honest man, a honest man. एक ईमानदार व्यक्ति का क्या होता है? ऑनेस्ट मैन। कह रहा है कि सदैव, सदैव क्या हो जाएगा? ऑलवेज, ऑलवेज मतलब हमेशा। अ ऑनेस्ट मैन ऑलवेज क्या कर रहा है कि न्याय और सच्चाई के पथ का अनुसरण करता है। अनुसरण मतलब फॉलो करना, अनुसरण करता है मतलब कि वह फॉलो करता है किसका? सच्चाई के पथ का। तो follow the way, follow the way of किसका? न्याय और सच्चाई का, जस्टिस एंड ट्रूथ का। तो आप लिखेंगे जस्टिस एंड ट्रूथ। बहुत सिंपल होता है बनाना, कोई मुश्किल काम नहीं है। ठीक है, देखिए आराम से हमने बना दिया इसको। एक ईमानदार व्यक्ति सदैव न्याय और सच्चाई के पथ का अनुसरण करता है, तो ऑनेस्ट मैन ऑलवेज फॉलो करता है। एक ईमानदार व्यक्ति हमेशा फॉलो करता है रास्ते को, किस रास्ते को? तो जस्टिस एंड ट्रूथ को, सच्चाई और न्याय के रास्ते को फॉलो करता है। यहाँ तक तो हो गया, फुल स्टॉप लगा देते हैं। फिर कह रहा वह कभी किसी को धोखा नहीं देता है, कभी नहीं, तो क्या हो जाएगा? ही नेवर, ही नेवर, वह कभी नहीं, ही नेवर, ठीक है, कभी नहीं धोखा देता है। ठीक है, धोखा देना किस मतलब होता है? डिसीव मतलब होता है। तो क्या हो जाएगा? D E C E I V E S, deceives किस, क्या कर रहा है? किसी को, किसी को होता है एनीवन, तो क्या लगाएंगे? Anyone. Simple, he never deceives anyone, वो किसी को धोखा नहीं देता, फुल स्टॉप। इसके आगे क्या है? कह रहा है कि ईमानदारी सच्चे सुख व शांति का स्रोत है। ईमानदारी, ईमानदारी किस मतलब होता है? होनेस्टी मतलब, तो यहाँ लिखेंगे होनेस्टी, होनेस्टी, होनेस्टी मतलब हो जाएगा कि ईमानदारी, ईमानदारी सच्चे सुख व शांति का क्या है? स्रोत है। तो honesty is source, honesty is source, source मतलब होता है क्या? स्रोत। तो होनेस्टी is स्रोत, होनेस्टी is source किसका?
सच्चे सुख व शांति का, तो क्या हो जाएगा? सोर्स ऑफ ट्रू, ट्रू मतलब क्या होता है? सच्चे, सुख व शांति मतलब हैप्पीनेस एंड पीस, तो हैप्पीनेस सुख एवं शांति, happiness, happiness and peace, P E A C peace हो जाएगा, ठीक है, happiness and peace, full stop हो गया। इसके बाद लास्ट है, उसके लिए ईमानदारी ही सबसे उत्तम नीति है। उसके लिए ईमानदारी सबसे उत्तम नीति है, मतलब कि honesty is the, honesty is the, honesty is the best policy, उसके लिए ईमानदारी ही उत्तम नीति है। तो पॉलिसी मतलब होता है नीति, honesty is the best policy for him मतलब उसके लिए, फॉर हिम। अब देखिए बन के बहुत अच्छे तरीके से तैयार हो गया कि ऑनेस्ट मैन ऑलवेज फॉलो, एक ईमानदार व्यक्ति हमेशा फॉलो करता है the way of justice and truth, सच्चाई और न्याय के रास्ते को। ही नेवर डिसीव्ड एनीवन, वो किसी को धोखा नहीं देता है। Honesty is source of the happiness and peace, ईमानदारी ही क्या होती है? ईमानदारी शांति का स्रोत है, सुख और शांति का स्रोत है। कौन? ईमानदारी। Honesty the best policy for him, उसके लिए ईमानदारी सबसे उत्तम नीति बन गया। देखिए कितना सिंपल था, I hope आपको क्लियर हो गया होगा मेरे प्यारे विद्यार्थियों, ठीक है। चलिए आइए क्वेश्चन नंबर तीसरे की तरफ बढ़ेंगे। देखिए क्वेश्चन नंबर तीसरा वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, और क्वेश्चन नंबर तीसरा है आपका कि point out the true and false in the following statements. कह रहा है कि स्टेटमेंट पढ़कर आपको ट्रू एंड फॉल्स बताना है, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट question है। चलिए देख लेते हैं प्रश्न नंबर पहला। प्रश्न नंबर पहला देखिए क्या बोला है कि Mister Pumphrey was a poor lady. कह रहा है कि Mister Pumphrey was a poor lady, जो मिस्टर पम्फ्रे थी एक गरीब लेडीज थी, यह पूछ रहा है, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट question. तो Mister Pumphrey was a poor lady नहीं, तो ये क्या हो जाएगा आपका? फॉल्स हो जाएगा, तो ये हो जाएगा गलत आपका, नहीं पुअर लेडी नहीं थी। इसके बाद दूसरा देखिए वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। दूसरा यहाँ पे देख पा रहे हैं कि Hari Singh was good at cooking, कह रहा है कि हरी सिंह एक गुड कुकिंग थे, ठीक है, एक अच्छे कुकिंग थे Hari Singh, very most important है। आप लोग बताना है कि Hari Singh was good at cooking, नहीं, तो ये भी क्या हो जाएगा आप लोगों का फॉल्स हो जाएगा। इसके बाद तीसरा है ट्रिकी वाज सफर्ड, क्या है? Tricki was suffered because of over eating, Tricki was suffered because of over eating, ठीक है, तो कह रहा है Tricki was suffered because of over eating, तो बिल्कुल क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा, ठीक है, क्या यह ट्रू है मेरे प्यारे विद्यार्थियों, ठीक है। इसके बाद चौथा देखिए क्या है, Hari Singh had no friend, Hari Singh का कोई फ्रेंड नहीं था, Hari Singh had no friend, Hari Singh का कोई फ्रेंड नहीं था, बिल्कुल सही बात है। ठीक है, क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, बिल्कुल सही बात, कोई फ्रेंड नहीं था। तो क्वेश्चन फोर भी आपको क्लियर हो गया। क्वेश्चन फाइव देखिए क्या है, Griffin was a brilliant scientist. हमसे पूछ रहे हैं यहाँ पे कि Griffin was a brilliant scientist, very most important question है कि Griffin was a brilliant scientist, तो बिल्कुल सही बात है, ग्रिफिन एक ब्रिलियंट क्या था, साइंटिस्ट था। ठीक है, तो अभी क्या हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, I hope question तीसरा भी क्लियर हो गया। पांच हमने इसमें आप लोगों को बता दिया ट्रू एंड फॉल्स, और पांचों ही बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है और इसे अच्छे तरीके से क्लियर कर लीजिएगा मेरे प्यारे विद्यार्थियों। ठीक है, चलिए ये आपका था क्वेश्चन नंबर तीसरा। इसके बाद हम बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। और क्वेश्चन नंबर फोर में आप लोगों को क्या है, पैसेज पोएट्री, पोएट्री का पैसेज है जो कि वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ये जो पैसेज हम बताने वाले हैं very very most important passage, इसको किसी कीमत पे तैयार करके जाना आप लोगों को। ठीक है, और ये पैसेज क्या है देखिए, कह रहा है कि the way a crow, the way a crow shook down on me, the way a crow shook down on me the dust of snow from a hemlock tree. कह रहा the way a crow shook down on me the dust of snow from a hemlock tree. ठीक है, तो ये आपका छोटा सा चार लाइन का आप लोगों का पैसेज है पोएट्री का, और उसके नीचे क्वेश्चन आपको पूछा रहेगा। आप देखिए इसका आंसर एक एक लाइन का होता है, जल्दी जल्दी आप इसको कवर कर पाएंगे। जैसे पहला प्रश्न है कि where was the poet standing, कह रहा है कि where was the poet standing, answer है कि the poet was standing under a mango tree, the poet was standing under a mango tree. बस बात खत्म। देखिए एक लाइन का आंसर था, I hope आपको क्लियर हो गया होगा। प्रश्न नंबर दूसरा, who was sitting on the tree, who was sitting on the tree, answer क्या लिखेंगे कि crow was sitting on the tree. बस सिंपल, देखिए crow was sitting on the tree, कह रहा है who was sitting on the tree, तो क्रो मतलब कौवा बैठा था पेड़ पर, तो crow was sitting on the tree, बस क्लियर। इसके बाद देखिए तीसरा क्या प्रश्न है, where does the particles of snow fell, where does the particles of snow fell, तो आंसर एक लाइन का है यहाँ पे कि the particles of snow fell on the poet, the particles of snow fell on the poet. देखिए इतना सिंपल सिंपल क्वेश्चन है। ठीक है, इसके बाद under which tree was the poet standing, under which tree was the poet standing, answer क्या लिखेंगे कि poet was standing under a hemlock tree, poet was standing under a hemlock tree. Clear, I hope आपको क्लियर। तो यहाँ पे देखिए चार प्रश्न आप लोगों को किसमें था, पोएट्री के पैसेज में था, और हमने इसको कवर कर लिया। और वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है पोएट्री का पैसेज है, तो मेरे प्यारे विद्यार्थी इस पोएट्री के पैसेज को जरूर से याद करके जाइए, इसको नोट कर लीजिए और इस प्रश्नों को जरूर से याद करके जाइएगा। और क्वेश्चन नंबर पाँचवा पे आएंगे हम, और क्वेश्चन नंबर पाँचवा जैसा कि देख पा रहे हैं कह रहा है कि match the words of list A with their meaning in list B. कह रहा है लिस्ट ए का मिलान करना है लिस्ट बी से। लिस्ट ए में देखिए तीन पॉइंट दिया है, कह रहा है हेल स्टोन्स, रिमांड और बंच, और लिस्ट बी में stared, group, small balls of rice. ठीक है, आपको बताना है कि कौन किससे मैच करेगा। ठीक है, तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों में इसका आंसर भी लिख दिया हूँ नीचे, ताकि आपको कोई भी डाउट ना क्लियर हो पाए। जैसे हेल स्टॉर्म है पहला है ना, तो हेल स्टॉर्म सी से मिलेगा, तो हेल स्टॉर्म मतलब क्या, स्मॉल बॉल ऑफ आइस, इससे मैच करेगा। लेकिन देखिए आप लोगों को इस तरह मैच नहीं करना, आप लोगों को आंसर लिखना है। जस्ट हेल स्टॉर्म के आगे डैश करके स्मॉल बॉल्स ऑफ आइस लिखना है आंसर में। ठीक है, इसी तरह रिमाइंड, रिमाइंड मतलब दूसरा, दूसरा ए से मिलेगा। रिमाइंड किससे मिलेगा, स्टेट से मिलेगा। रिमाइंड किससे मिलेगा, स्टेट से मिलेगा। इसी तरह तीसरा आप लोगों को क्या है, बंच, बंच किससे मिलेगा, तो इसमें यहाँ पे हमने सी लिख दिया, सॉरी, बंच मतलब गुच्छा होता है, ग्रुप से मिलेगा, बी होगा। बंच मतलब क्या होगा, ग्रुप से मिलेगा। ठीक है, बंच किससे मिलेगा, ग्रुप से। तो मेरे प्यारे विद्यार्थी, I hope आपको क्लियर हो गया होगा। जैसा कि आपने देखा कि हमने यहाँ पे वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट बहुत सारा प्रश्न आप लोगों के सामने डिस्कस किया और ये प्रश्न बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, इस प्रश्नों को आपको अच्छे से नोट करके और याद कर लेना है। ठीक है, चलिए मिलेंगे एक प्यारे से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए।